तीनों लोगों से यारी मथुरा नगरी के दो गांवों में होली का प्रमुख आकर्षण होली की आग से पंडों का निकलना है। यह होली इतनी चमत्कारिक होती है कि इसे देखकर दर्शक दांतों तले उंगली दबाने लगते हैं। हकीकत यह है कि ये होली भक्त का भगवान के प्रति समर्पण का इम्तिहान है। मथुरा के दो गांवों जटवारी और फालेन में भगवान विष्णु की कृपा से इन पंडों के लिए होली की आग बर्फ सी शीतल बन जाती है। सामान्यतया होली जलने का मुहूर्त पंडित लोग बताते हैं, लेकिन इन गांवों में मुहूर्त पहले से नहीं बताया जाता एवं पूजन के समय ही पंडा होली में आग लगाने के लिए कहता है। छाता तहसील में स्थित दोनों गांव जटवारी एवं फालैन गांव के बीच की दूरी 15 किलोमीटर से भी कम है। दोनों ही गांवों में राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर मथुरा एवं दिल्ली के बीच छाता होकर शेरगढ़ जाना होगा। वहां से इन दोनों गांवों में पहुंचा जा सकता है। दूसरा रास्ता कोसी होकर इन गांवों को जाता है। छाता होकर जाने में जहां जटवारी गांव पहले पड़ेगा, वहीं कोसी होकर फालैन गांव पड़ेगा। बताया जाता है कि इन गांवों में प्रहलाद कुंड में डुबकी लगाते ही होली से निकलने वाले पंडों में भक्त प्रहलाद की तरह भगवान विष्णु की कृपा की वर्षा होने लगती है और इन पंडों को होली की आग बर्फ की तरह शीतल लगने लगती है। छाता तहसील के दो गांवों फालेन और जटवारी अपनी अनूठी होली के कारण मशहूर हैं। यहाँ पर जिस प्रकार होली की आग से होकर अलग अलग समय में दो पंडे निकलते हैं, वह भगवत कृपा का जीवंत नमूना है। दोनों ही गांवों में होली मनाने का अलग तरीका है। दोनों ही गांवों की होली की आग से पंडे के निकलने की परंपरा डेढ़ शताब्दी से अधिक पुरानी है। दोनों ही गांवों में वसंत पंचमी को पंचायत कर ये निर्धारण किया जाता है कि इस बार होली से होकर कौन पंडा निकलेगा। जो युवक स्वर निकलने के लिए कहता है, वह मंदिर में रखी माला को उठा लेता है। दोनों ही गांवों में प्रहलाद का मंदिर है, जहां पर पंडित आराधना करते हैं तथा होली की आग से निकलने के पहले पास के प्रहलाद कुंड में स्नान करने के बाद ही होली की आग से निकलते हैं। फालेन की होली में आग लगने का समय आखिरी वक्त पर पंडा ही निर्धारित करता है। कुल मिलाकर इन दोनों ही गांव की होली किसी दैवीय चमत्कार से कम नहीं है।